Alright guys, welcome back everyone. Class eighth का चैप्टर फर्स्ट की फर्स्ट poem आज हम स्टडी करने वाले हैं। एंड poem का टाइटल है हमारी the ant and the cricket. ठीक है, आ, तो यहाँ पे ये वाली जो poem है जिसको हम आज स्टडी करने वाले हैं, आ, इसके बाद हम इसके क्वेश्चंस भी जो है हम इंश्योर करेंगे, इसी वीडियो के अंदर देखेंगे। ठीक है, आंट बेसिकली क्या होती है, हमारी चींटी होती है, ठीक है ना। एंड का क्या मतलब है, और, ठीक है। क्रिकेट बेसिकली हमारा इंसेक्ट है, ठीक है, छोटा सा इंसेक्ट होता है, ठीक है, जिसकी इमेज आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी, ठीक है। मोर आर लेस ये आपको ग्रास हॉपर की तरह जो है ये वाला आपको देखने को मिलेगा। ये बेसिकली आपका क्रिकेट है। एंड यहाँ पे ये आंट है, आंट चींटी जो है बेसिकली ये तो आपने ऑलरेडी पहले ही देखी हुई है। चलिए, क्रिकेट बेसिकली जो है हमारा एक छोटा सा इंसेक्ट है, आंट भी हमारी एक इंसेक्ट है। एंड का मतलब है और, the ant and the insect. अब द इसने क्यों यहाँ पे यूज किया है राइटर ने? द बेसिकली हमारे पास एक आर्टिकल है। आर्टिकल हमारे पास तीन होते हैं, एक होता है ए, एक होता है एन और एक होता है द। द आर्टिकल जो होता है हमारा, इसको हम कहते हैं डेफिनेट आर्टिकल। एंड इसको तब यूज किया जाता है जब किसी यूनिक चीज को हमें दर्शाना हो, ठीक है ना। एंड यहाँ पे क्रिकेट जो है एक पर्टिकुलर क्रिकेट के बारे में बात हो रही है, पर्टिकुलर आर्ट के बारे में बात हो रही है, तो दैट्स वाई द राइटर ने यहाँ पे यूज किया है, ठीक, इस चीज़ को हाईलाइट करने के लिए। जनरली आर्ट और जनरली क्रिकेट्स के बारे में बात कर रहा होता तो देन हमारा राइटर द का यूज नहीं करता, ठीक है। द का यूज कर रहा है मतलब किसी एक आंट और किसी क्रिकेट की जो है अपने इसमें बात हुई है उसके बारे में बात कर रहा है, ठीक है। चलिए अब स्टोरी को हम स्टडी करते हैं, चीज़ें हमें समझ आएंगी बहुत सी डिटेल में। लेकिन हम नीचे जो हमारी poem है इसको स्टडी करें उससे पहले इसने इटैलिक्स वर्ड्स में जहाँ पे हमें एक पैराग्राफ दिया है, तो चलिए इसको एक नज़र दे देते हैं। आ, हमें यहाँ पे ये बता रहा है a fable is a story. एक जो फैबल है वो एक किस्म की एक कहानी है, often with animals as characters, ठीक है ना, जिसके अंदर जो जानवर होते हैं उनको करेक्टर, जो करेक्टर होते हैं, जिस तरह हमारी फिल्म जो होती है जिसके अंदर हीरो होता है, ठीक है ना, विलन्स होते हैं, तो इनको हम करेक्टर्स कहते हैं। इस तरह हमारी जो फेबल्स होती है उनके अंदर जनरली जो करेक्टर्स होते हैं वो जानवर होते हैं, एनिमल्स होते हैं। दैट कन्वेज ए मॉरल, और ये वाले जो एनिमल्स होते हैं इनसे हमें एक मॉरल मिलता है, एक सीख मिलती है इनकी कहानी से, इनकी स्टोरी से। This poem about an ant and a cricket contains an idea of far reaching significance, ठीक है ना। ये जो हमारी poem है, ये जो हमारी poem है, ठीक है ना, इस poem के अंदर जो एक आंट और एक क्रिकेट है, इसके रिगार्डिंग जो डिस्कशन हो रही है, इसके अंदर एक आइडिया है जो हमारी लॉन्ग विजन को दिखाता है कि कितना इंपॉर्टेंट होता है, फार रीचिंग का सिग्निफिकेंस कितना ज़रूरी होता है, कि हमारा एक जब ब्रॉडर विजन होती है, जब हम दूर तक चीज़ों को देखते हैं, सोचते हैं, समझते हैं, प्लान करते हैं, तो कितना ज़्यादा उसका इंपॉर्टेंस रहता है। Which is as true of a four legged cricket as of a two legged one, ठीक है ना। तो जो है ज़रूरी होता है, चाहे फोर लेग्ड क्रिकेट हो या टू लेग्ड जो है कोई आ, आ, कोई भी हो, टू लेग्ड हो या फोर लेग्ड हो, जो भी हो, लेकिन एक फार रीचिंग जो होता है विजन होती है, दूर तक सोचना, दूर तक चीज़ों को प्लान करना, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, चाहे वो दो टांगों वाला हो या चार टांगों वाला, सबके लिए ज़रूरी रहता है। Surely you have seen a cricket that has two legs. Generally जो है यकीनन आपने एक क्रिकेट को देखा होगा, ठीक है ना, जिसकी दो टांगें होती हैं, ठीक है ना। आ, तो ये तो हमने देख ही लिया, ये वाला क्रिकेट है, इसकी दो टांगें हैं, एंड वहाँ पे जो आप देखेंगे जो चींटियाँ होती हैं इसकी चार लेग्स हैं, ठीक है। चलिए अब हम स्टोरी को स्टडी करते हैं, पोएम को स्टडी करते हैं, देखते हैं इसके अंदर क्या स्टोरी है। Silly young cricket accustomed to sing. Silly का मतलब होता है बेवकूफ़, ठीक है ना। सिली यंग क्रिकेट एक सिली बेवकूफ़ सा एक क्रिकेट है, ठीक है ना। Accustomed to sing, accustomed to sing का मतलब है जिसको आदत है, ठीक है ना। अकस्टम्ड टू आदत होना, ठीक है ना। यूज टू, यूज टू या आदत होना किसकी, सिंग की, गाने की। सिली यंग क्रिकेट एक बेवकूफ़ सा एक यंग क्रिकेट जिसको जो आदत थी किसकी थी, गाने की आदत थी, सिंगिंग की आदत थी। Through the warm sunny months of gay summer and spring, ठीक है ना। अब ये जो सिली सा यंग क्रिकेट था इसको गाने की इतनी आदत थी, जब गर्मी होती थी, ठीक है ना, समर का मौसम होता था, सनी मंथ्स हुआ करते थे, ठीक है ना, मज़ेदार का जब लाइट विंटर समर हुआ करता था, ठीक है ना, या स्प्रिंग का सीज़न होता था, गर्मी का जब भी सीज़न होता था, तो ये क्या करता था, क्रिकेट गाता रहता था, ठीक है ना। उस वक्त क्रिकेट क्या करता था, गाता रहता था। Began to complain when he found that at home, ठीक है ना। अब इसने क्या की, ये जब समर का टाइम होता था, स्प्रिंग का टाइम होता था, ठीक है ना, सनी सीजन हुआ करता था, तब ये क्या करता था, गाता रहता था। अब क्या होता था, जब इसके पास खाना नहीं बचता था, बिगेन टू कंप्लेन, अब इसने कंप्लेन करना शुरू कर दी, व्हेन ही फाउंड दैट, जब उसको मालूम पड़ा एट होम, जब उसको मालूम पड़ा कि घर पर हिज कपबोर्ड वाज एम्प्टी, ठीक है ना, उसका जो कपबोर्ड है, जो अलमारी है उसकी घर के अंदर, वो खाली है। एम्प्टी का मतलब है खाली है। एंड विंटर वाज कम, विंटर आ चुका है और उसका जो कपबोर्ड है वो खाली है, ठीक है ना, उसकी जो अलमारी है बेसिकली उसमें कुछ भी नहीं है। तो यहाँ पे पहला सेंटेंजा हमने किया कंप्लीट। एंड पहले सेंटेंजा के अंदर हमने क्या देखा कि एक सिली सा क्रिकेट था जिसको आदत थी गाने की, ठीक है ना। ये क्या करता था, जब वार्म या सनी टाइम होता था, समर का टाइम होता था, स्प्रिंग का टाइम होता था, ये कंटिन्यूसली गाया करता था, तो फूड वगैरह जमा नहीं करता था, ठीक है ना। एंड अब क्या होता है कि अब जब विंटर का टाइम आया, इसने तो शिकायतें लगाना शुरू कर दी, ठीक है ना, क्योंकि इसके घर में कुछ था ही नहीं, इसका जो कपबोर्ड था वो खाली था और विंटर जो है सर्दी का मौसम आ चुका था। तो पहले स्टैंजा के अंदर हमने ये देखा कि एक जो क्रिकेट था समर में वो गाता रहता था एंड विंटर में अब उसके पास कुछ भी खाने को बचा नहीं था। Not a crumb to be found, not a crumb, crumb का मतलब होता है छोटा सा पीस, चाहे ब्रेड का पीस हो या रोटी का छोटे से टुकड़े को हम कहते हैं क्रम्ब। तो ये क्रिकेट क्या खाएगा, छोटे छोटे टुकड़े खाएगा ना ब्रेड के, तो इसके पास अब कुछ नहीं था। Not a crumb to be found, अब इसको कोई भी जो है एक टुकड़ा भी नहीं मिल रहा था खाने के लिए। On the snow covered ground, अब जो है पूरे हर जगह पे बर्फ़ गिर चुकी थी, तो जितनी भी चीज़ें होती थी वो बर्फ़ के नीचे आ जाती हैं, ठीक है ना। अब इसके पास कुछ ऐसी जगह नहीं थी जहाँ से ये कुछ चीज़ ढूंढ पाता, कोई चीज़ तलाश कर पाता, क्योंकि हर जगह पे बर्फ़ पड़ चुकी थी। Not a flower could he see, अब कोई भी ऐसा फूल नहीं था जो इसको दिख रहा हो, क्योंकि सारे ग्राउंड पे क्या थी, बर्फ़ जमी हुई थी, ठीक है ना। अब बर्फ़ पड़ गई थी तो बर्फ़ में से जो भी था बर्फ़ के नीचे दब गया था, अब इसको कुछ चीज़ भी दिख नहीं रही थी। Not a leaf on a tree, अब कोई पेड़ जो था उस पर एक पत्ता तक इसको नहीं दिख रहा था। तो यहाँ पे दूसरे स्टैंजा के अंदर हम क्या देखा, पहले स्टैंजा के अंदर हमने देखा कि क्रिकेट समर में जो है गाता रहता था एंड जब विंटर आया तो उसके पास कुछ खाने को नहीं था। अब बाहर जो बाहर का नज़ारा क्या था कि पूरा ग्राउंड जो है बर्फ़ से ढक चुका था, कोई उसको जो है ब्रेड का कोई टुकड़ा नहीं मिल रहा था, पूरा ग्राउंड पे बर्फ़ ही बर्फ़ थी, ठीक है ना, कोई फूल भी नहीं दिख रहा था, पेड़ पे कोई पत्ता तक नहीं दिख रहा था। Then what is happening next, oh what will become says the cricket of me. अब जो क्रिकेट है, ये जो, ये जो इंसेक्ट है, अब इसको दिमाग में आया और ये खुद से कहता है ओ व्हाट विल बिकम, अब क्या होगा, ऑफ मी, अब मेरा क्या होगा। अब तो इसके पास कुछ भी खाने को नहीं है क्योंकि विंटर चल रहा है, सर्दी है, तो अब ये कह रहा है अब मेरा क्या होगा। At last by starvation and famine made bold, ठीक है ना। तो अब जो है अब इसको क्या होता है कि फाइनली इसको जो स्टारवेशन होती है, भूख, ठीक है ना, जब इसको खाने को कुछ नहीं मिल रहा, अब इसको जो है भूखा रह रहा है, फाका कशी एंड फमाइन, फमाइन का मतलब होता है कैद। ये ऐसी सिचुएशन होती है जिस वक्त आपके पास खाने पीने के लिए कुछ भी ना हो, तो अब हम इसको कहते हैं कि आपको फेमाइन हो, यहाँ पे फेमाइन है मतलब खाने पीछे पीने के लिए कुछ नहीं है। At last by starvation and famine made bold, finally जो है स्टारवेशन की वजह से, ठीक है ना, भूख फाका कशी की वजह से और कैद की वजह से ये जो है बोल्ड हुआ, मतलब इसके अंदर जो है कुछ मतलब कुछ चीज़ जो इसकी जो बोल्डनेस थी वो चली गई, तो अब जो है इसको कुछ और करना था, ठीक है ना।
All dripping with wet and all tripping with cold, ठीक है ना। अब ये पूरे का पूरा जो है क्या हो रहा था, भीगे जा रहा था, पूरे का पूरा जो है ऊपर से जो है बर्फ़ है, पानी है, विंटर का टाइम है, तो ये भीग रहा था, ड्रिप कर रहा था। ड्रिप का मतलब है टपक रहा था इससे पानी। And all trembling with cold, और सर्दी की वजह से ये शिवर कर रहा था। ट्रेम्बलिंग का मतलब है शिवर, ठीक है ना, कांप रहा था सर्दी की वजह से। Away he set off to a miserly ant, ठीक है ना। अब क्या करता है कि फाइनली इस ये एक बोल्ड डिसीजन लेता है, क्योंकि काफ़ी विंटर था, सर्दी था, ये कांप रहा था, भूखा था, फमाइन था इसके यहाँ। तो अब ये जो है चलता जाता है किसके पास, एक आंट के पास, एक चींटी के पास जाता है, ठीक है। तो क्या बताता है चींटी को, Away he set off to a miserly ant, एक छोटी सी, मिजरली का मतलब होता है स्मॉल, ठीक है ना, S M A double L, small, miserly छोटी, एक छोटी सी चींटी के पास अब ये जाता है। To see if to keep him alive he would grant, ठीक है ना। किस चीज़ के लिए एक चींटी के पास जाता है, ये देखने कि अगर टू कीप हिम अलाइव, खुद को जिंदा रखने के लिए ही वुड ग्रांट, अगर चींटी इसको कुछ दे, कुछ ग्रांट करे, कुछ अनायत करे, तो ये खुद को जिंदा रख पाएगा, ठीक है ना। तो ये आप चींटी के पास, आंट के पास चला जाता है, क्योंकि इसके यहाँ फाका कशी है, इसके पास कोई प्लान नहीं था विंटर के लिए। Him shelter from rain, him shelter from rain. अब वो जो था, अब जो आंट थी उसके पास क्या था कि जो बारिश थी उससे उसने अपना घर बना रखा था, उसने अपना शेल्टर बना रखा था। And a mouth full of grain, ठीक है ना। और इसको किस चीज़ की ज़रूरत चाहिए थी, उसका जो चिमटी थी उसके पास जो था ग्रेन्स वगैरह थी, ठीक है ना। आ, वहाँ पे जो है ग्रेन्स जो है थे चिमटी के पास थे। तो अब इसको क्या चाहिए था, इस इंसेक्ट को, हमारे क्रिकेट को क्या चाहिए था, ठीक है ना। आ, इसको एक शेल्टर चाहिए था बारिश से बचने के लिए, ठीक है ना। हमारे इस क्रिकेट को एक तो बारिश से बचने के लिए शेल्टर की ज़रूरत थी और दूसरा माउथ फुल ऑफ ग्रेन चाहिए था। थोड़ा सा क्या चाहिए था इसको, इसको अनाज चाहिए था मुंह भर के, जिससे इसका पेट भर जाता। He wished only to borrow, हालांकि ये जो क्रिकेट था ये सिर्फ इसकी चाहत थी किसकी, बारो करने की। बारो का मतलब होता है उधारी पे ले रहा था ये, ठीक है ना। He would repay it tomorrow, अब ये जो है, ये जो क्रिकेट है ये इसको वापस कर देता उस चींटी को, जो ग्रेन लेता आज ये इसको कल वापस कर देता, ठीक है ना। उधारी पे लेने ये जो है अब उड़ जाता है चींटी के पास, ठीक है। तो यहाँ पे हमने जो है देखा, ठीक है, यहाँ पे कंटिन्यू करें ताकि हमारी कंटिन्यूटी ब्रेक ना हो।
पहले सेंटेंस के अंदर हम देखा एक क्रिकेट था, समर में गाता था, विंटर में अब उसको स्टारवेशन हो चुकी थी, कुछ उसके पास खाना नहीं था, ठीक है ना, आ, कोई टुकड़ा नहीं बचा बचा था, बाहर ग्राउंड पे भी बर्फ़ गिर चुकी थी, कुछ भी नहीं दिख रहा था, सब कुछ वाइट हो चुका था, ठीक है ना। अब इसको फिक्र होती है कि अब इसका क्या बनेगा, काफ़ी इसकी भूखमरी की हालत थी, ठीक है ना, फमाइन था, पानी से भीग रहा था, शिवर कर रहा था कोल्ड में से। अब ये छोटी सी चींटी के पास जाता है मदद के लिए, ताकि अगर वो उसको जो है अगर शेल्टर दे दे रेन से बचने के लिए, या फिर थोड़ा सा अनाज दे दे, ठीक है ना, जो सिर्फ ये उधारी पे लेना चाहता था और वापस कर देता कब, नेक्स्ट डे। तो क्या होता है, अब इसको आंट देगी नहीं देगी वो हमें आगे, आगे पता चलेगा। If he not he must die of starvation and sorrow, ठीक है ना, अगर इसको नहीं मिलता, अगर इसको खुराक ग्रेन नहीं मिलती तो ये जो है मर जाएगा। किसकी वजह से, फाका कशी की वजह से और गम की वजह से ये जो क्रिकेट है इसकी डेथ हो जाएगी, इसकी मृत्यु हो जाएगी, ठीक है ना। Says the ant to the cricket I am your servant and friend. अब जो ये आंट है, ये जो क्रिकेट है, ठीक है ना, ये चला जाता है चींटी के पास और क्या बताता है उसको कि says the ant to the cricket, ये बताता है क्रिकेट आंट को बताता है, says the ant to the cricket, sorry यहाँ पे ये जो है हमारा क्रिकेट जो है चींटी के पास चला जाता है एंड यहाँ पे चींटी जो है ये बताती है हमारे क्रिकेट को, क्या बताती है, I am your servant and friend, मैं तुम्हारी जो है सर्वेंट हूँ, नौकर हूँ और दोस्त हूँ। But we ants never borrow, we ants never lend, लेकिन जो हम आंट्स हैं हमारा एक असूल है, ना तो हम बारो करते हैं ना तो हम किसी से उधारी लेते हैं। वी आंट्स नेवर लेंड, और ना ही हम किसी को उधारी वगैरह देते हैं, ठीक है ना। क्रिकेट इसके पास किस लिए गया था, ताकि मुझे उधारी में आज जो है कुछ थोड़ा बहुत अनाज मिल जाए जो मैं कल वापस कर दूंगा। लेकिन आंट्स ने इसको क्या बताया कि हम ना ही उधार लेते हैं और ना ही उधार देते हैं, ये तो हमारा प्रिंसिपल है, असूल है हमारा। But tell me dear cricket, did you lay nothing by when the weather was warm, ठीक है ना। लेकिन अब जो है चींटी जो है इसको बताती है क्रिकेट को कि अब मेरे दोस्त तू मुझे ये बता कि तूने अपने लिए कुछ नहीं रखा जब गर्मी का सीज़न चल रहा था, अपने लिए तूने कुछ जमा करके नहीं रखा। Quoth quoth the cricket no not I, ठीक है ना। तो कोथ का क्या मतलब है, सैड। कहा क्रिकेट ने क्या कहा कि नहीं मैंने अपने लिए कुछ भी जमा करके नहीं रखा। My heart was so light, मेरा जो दिल है वो इतना मतलब लाइट है, that I sang day and night, मैं जो है पूरा दिन जो है क्या करता रहा, गाता रहा, रात दिन गाता रहा। For all nature looked gay, जो पूरा नेचर जो था वो लाइट हार्टेड दिख रहा था, मतलब काफ़ी प्यारा प्यारा दिख रहा था, ठीक है ना। You sing sir you say, ठीक है ना। यहाँ पे चींटी इसको बताती है कि तुम गाते थे सर, तुम कह रहे हो कि तुम गाया करते थे समर के अंदर। God then says the ant, ठीक है ना।
Go then says the ant, तब इसको चिमटी क्या बताती है कि जाओ तुम and dance the winter away. अब जो विंटर है विंटर में जाकर आप डांस करो, ठीक है ना। मतलब कि यहाँ पे जो है हमारा ये जो चिमटी है इसने इनकार कर दिया, किसको इनकार कर दिया, क्रिकेट को अनाज देने से, ठीक है। Thus ending he hastily lifted the wicket. तो फाइनली क्या होता है कि यहाँ पे जो है आ, चला जाता है, ठीक है ना, कौन चला जाता है, हमारा जो क्रिकेट है लिफ्टेड द विकेट, ठीक है ना। लिफ्टेड द विकेट का क्या मतलब है कि यहाँ पे जो बात है उसने ख़त्म कर दी, जहाँ पे कोई सोल्यूशन तो था नहीं, तो इसको चींटी ने कहा कि अब जो है आप तुम चले जाओ, आप डांस करो, अगर समर में तुम गा रहे थे फूड नहीं जमा की तब तुमने, अब मैं क्यों दूँ तुझे उधारी, हमारा तो उसूल है हम किसी को उधार ना देते हैं ना लेते हैं, इसलिए तुम जाओ, अगर समर में तुम्हें गा रहे थे दिन रात, अब डांस करो, ठीक है। And out of the door turn the poor little cricket, ठीक है ना। और तब क्या होता है कि and out of the door, अब ये जो दरवाज़ा था, ठीक है ना, दरवाजे के बाहर से ये जो छोटा क्रिकेट था, ठीक है ना, अब इसको वापस आना पड़ा है क्योंकि चींटी ने इनकी इसकी कोई भी हेल्प नहीं की। फोक्स कॉल दिस फैबल, अब राइटर खुद हमें बताता है, ठीक है ना, क्या बताता है कि आम लोग इसको कहते हैं कि ये एक फैबल है, मतलब एक इमेजिनरी स्टोरी है जिसके अंदर एनिमल्स जो है करेक्टर है। I will warrant it true, लेकिन मैं इसको सही मानता हूँ, ये वाली जो स्टोरी है मैं इसको सही मानता हूँ। सम क्रिकेट्स हैव फोर लेग्स, कुछ जो क्रिकेट्स हैं उनकी चार टांगे हैं, एंड सम हैव टू, और कुछ की कुछ की दो टांगे हैं। मतलब क्या हुआ कि जहाँ पे हमें जो आथर है बताता है कि कुछ लोग हम में से ऐसे लेजी हैं जो इस क्रिकेट की तरह है, ठीक है ना, जो काम नहीं करना चाहते, फ्यूचर का प्लान नहीं करना चाहते, एंड जब फ्यूचर आता है तो फिर दूसरे से मदद करने के लिए जाते हैं। तो इसलिए इंश्योर करना चाहिए कि आप जो है टाइमली अपनी प्लानिंग करो कि फ्यूचर में आने वाले आपको फ्यूचर को किस तरह से टैकल करना है। तो ये थी हमारी स्टोरी जिसके अंदर जो है हमारे ये जो स्टंजास थे जिनके अंदर हमने देखा पहले स्टंजा के अंदर कि हमारा एक क्रिकेट था जो समर के अंदर क्या किया करता था, गाने की उसको आदत थी, ठीक है ना। विंटर जब आया तो उसके पास कुछ भी नहीं था, आ, मतलब बाहर पूरी बर्फ़ गिर चुकी थी, अब खाने के लिए उसको कुछ भी नहीं था, ठीक है ना। अब उसको फिक्र हुई कि उसका क्या बनेगा, इसलिए जो है भूख, फमाइन, ट्रेम्बलिंग, ड्रिपिंग वाटर की वजह से वो जो है एक छोटी सी चींटी के पास जाता है ताकि उसको कुछ मिले उसको ज़िंदा रहने के लिए, ठीक है ना। उसको शेल्टर की, ग्रेन की ज़रूरत थी, ठीक है ना। एंड वो कुछ बारो करना चाहता था फूड चींटी से, ठीक है ना। और अगर उसको नहीं मिलता तो वो स्टारवेशन से जो है मर जाएगा, ठीक है ना। लेकिन जब चींटी इसके पास पहुंचता है तो चींटियाँ इसको बताती हैं, ठीक है ना, कि मैं तुम्हारी नौकर हूँ और तुम्हारी दोस्त हूँ, लेकिन हमारी चींटियों का एक असूल है कि हम ना ही किसी को चीज़ देते हैं और ना ही किसी से चीज़ लेते हैं। लेकिन वहीं चींटी इसको पूछती है, लेकिन मेरे दोस्त क्रिकेट तू मुझे ये बता कि तू गर्मी के मौसम में कहाँ था, ठीक है ना, तूने अपने विंटर के लिए कुछ नहीं जमा किया। तो यहाँ पे क्रिकेट बताता है, क्रिकेट बताता है कि नहीं मैंने कुछ नहीं जमा किया।
मेरा दिल जो है बहुत लाइट है, मैं दिन रात जो है गाया करता था, ठीक है ना, इस प्लीजेंट और ज़बरदस्त मौसम के अंदर, ठीक है ना। यहाँ पे चिमटी इसको बता दिया तुम गाया करते थे सर, तो फिर इसको चिमटी कहती है तो तब क्या करो, तू जा अब तू विंटर के अंदर डांस कर, मतलब कि मैं तुम्हारी हेल्प नहीं करूँगी, ठीक है। इस तरह से जो है बात इनकी ख़त्म हो जाती है। पोर जो क्रिकेट होता है उसको वापस मोड़ना पड़ता है। एंड राइटर हमें बताता है कि लोग इसको फेबल कहते हैं, लेकिन मैं इसको ट्रू स्टोरी कहता हूँ। जो लोग जो है अपने वक्त पे प्लानिंग नहीं करते, किसी की चार टांगे हैं क्रिकेट की, कुछ क्रिकेट की दो टांगे हैं, तो यहाँ पे ये चीज़ हाईलाइट कर रहा है कुछ कुछ लोग जो है अपने फ्यूचर की प्लानिंग नहीं करते तो उनके साथ ऐसा ही होना चाहिए, ठीक है ना। चलिए अब आते हैं, आगे बढ़ते हैं एंड इसके हम देखेंगे क्वेश्चन आंसर्स, वो हम देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। टिल then मेक श्योर कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें।